देश के दो राज्य जिन पर पूरे देश की नजर लगी हुई है, वो दो राज्य हैं महाराष्ट्र और बिहार, दो स्विंग स्टेट जो लोकसभा चुनाव की टैली में काफी कुछ उलटफेर कर सकते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि इन दोनों राज्यों की जो पॉलिटिकल पृष्ठभूमि है, जो सर्कमस्टांसेज हैं, वो 2019 से 2024 के चुनाव में काफी कुछ बदल चुके हैं। अगर आप देखें कि महाराष्ट्र में जहां पर शिवसेना डिवाइड हो चुकी है, एनसीपी का एक ग्रुप BJP के साथ आ चुका है, वैसे ही बिहार में जो Nitish Kumar की जो ख्याति थी, जो पॉपुलैरिटी थी 2019 में, वो कहीं ना कहीं डिक्लाइन हो रही है। इसके बावजूद कि Nitish Kumar आरजेडी के साथ उन्होंने अलायंस की सरकार बनी, फिर से वो BJP के साथ आए, लेकिन उनकी जो लोकप्रियता थी 2019 में वो काफी कुछ धीरे-धीरे डिक्लाइन वाली स्टेज पे है। तो क्या ऐसा लगता है कि ये दोनों स्टेट जो महाराष्ट्र और बिहार है वो 2024 के लोकसभा चुनाव की एक बड़ी कहानी कहने की तरफ इशारा कर रहे हैं? तो PurePolitics में बात दोनों राज्यों में से एक राज्य की, बिहार की, कि बिहार में इस बार का जो 2024 का जो चुनाव है वो किस तरह से 2019 से अलग हो रहा है। चूंकि पांचवें चरण में 5 सीटों के चुनाव हैं 20 मई को, लेकिन उससे पहले जानते हैं कि बिहार में जो इस बार का इलेक्शन है, इस बार का जो चुनाव है वो 2019 से कैसे अलग, किस डायरेक्शन में जाता हुआ दिख रहा है, या फिर नतीजे 2019 वाले ही बिहार में होंगे। तो PurePolitics में बात बिहार की। अगर 2019 के सीएसडीएस के आंकड़ों को आप देखें और वहां के 2019 के रिजल्ट को देखें तो बिहार में BJP और NDA जो कॉम्बिनेशन था, जो अलायंस था, उसने एक तरफा जीत हासिल की थी। यानी कि 40 में से 39 सीटें BJP NDA alliance के पास में थी। सिर्फ एक सीट यानी जो किशनगंज की सीट थी वो सिर्फ कांग्रेस जीत पाने में सफल हुई थी बिहार में JDU को हरा करके। अगर वोट परसेंटेज की बात करें तो वोट परसेंटेज में भी NDA का जो वोट शेयर था वो अनप्रेसिडेंटेड, यानी कि 55% का वोट शेयर था, वहीं आरजेडी को मात्र 15% का वोट शेयर मिला था। और अगर सीटों की बात करें कि सीटें जो 39 सीटें NDA जीती थी उसमें से 34 ऐसी सीटें थी जो 1 लाख के वोट मार्जिन से ज्यादा थी। 18 सीटें तो ऐसी थी जो 2 और 3 लाख के वोट मार्जिन से BJP और NDA कॉम्बिनेशन ने जीता था। लेकिन 2019 का जो चुनाव था वो एक तरह से एक्सेप्शनल चुनाव था, क्योंकि वो post Balakot and surgical strike का चुनाव था। 2024 का जो चुनाव है बिहार का, वहां पर सर्जिकल स्ट्राइक वाली वेव नहीं दिखती है, वो जिस तरह का मोमेंटम था वो नहीं दिखता। तो 2024 का चुनाव बिहार में किस तरह से अलग हो सकता है या हो रहा है, या फिर ग्राउंड पे किस तरह के जो संकेत हैं वो मिल रहे हैं। चार संकेत जो बिहार के चुनाव से इस समय साफ दिख रहे हैं। बिहार में जो अब तक सीटों का मतदान हुआ है वहां पर जो चार संकेत देखने को मिल रहे हैं, पहला संकेत ये है कि अगर आप 2019 में जब ट्रैवल कर रहे हो तो लोग ये कहते थे कि हम जो अगर यादव कम्युनिटी की बात करें जो कुल मिलाकर तेजस्वी यादव या लालू प्रसाद को वोट करता रहा है, यानी कि एमवाई कॉम्बिनेशन मुसलमान और यादव जो पूरी तरह से लालू प्रसाद को इतने सालों में बैक करता रहा है, उस यादव कम्युनिटी में भी जो यंग यादव वोटर थे, यानी कि जो युवा मतदाता हैं, वो कहते थे कि ये चुनाव मोदी का है तो इसलिए हम मोदी को वोट करेंगे, हम तेजस्वी यादव को विधानसभा चुनाव में वोट करेंगे। और हुआ भी यही कि अगर आप बात के चुनाव पोस्ट पोल जो सीएसडीएस के जो आंकड़े हैं, उस आंकड़ों के मुताबिक 21% जो यंग यादव वोटर था उसने Narendra Modi को वोट किया 2019 के चुनाव में, और बाकी जो यादव यानी कि जो पचपन प्रतिशत जो यादव वोट बैंक था उसने वोट किया तेजस्वी यादव को, यानी कि आरजेडी को। इस चुनाव में, इस चुनाव का एक जो बड़ा संकेत दिख रहा है कि जो यंग यादव मतदाता था जो 2019 में Narendra Modi के लिए कंसोलिडेट हुआ था, वो यंग मतदाता भी, यंग यादव जो वोटर है वो तेजस्वी यादव के पक्ष में गोलबंद है, यानी कि यादवों का पूरा तरह पूरी तरह से कंसोलिडेशन जो है वो तेजस्वी यादव के लिए है। दूसरा जो फैक्टर इस चुनाव में जो दिख रहा है कि Nitish Kumar की लोकप्रियता कम हुई है, जिस तरह से उन्होंने बार बार दल बदल किया है, कभी NDA कभी आरजेडी के साथ में उन्होंने सरकार बनाई है, उससे एक जो दूसरा नुकसान जो होता हुआ दिख रहा है कि Nitish Kumar की एक इमेज एक बाई एंड लार्ज एक सेकुलर किस्म के पॉलिटिशियन की रही है, और खास करके उस समय में भी जब आप देखें कि बिहार में अगर किसी तरह के सांप्रदायिक तनाव की स्थिति आती थी तो Nitish Kumar ने एक टफ एडमिनिस्ट्रेटर की तरह उस पर एक्ट किया। अगर आप 2018 की बात करें कि जब अश्विनी चौबे जो कि केंद्र में मंत्री, उनके बेटे का मामला भागलपुर में आया तो Nitish Kumar ने BJP के ऊपर यह दबाव बनाया कि वो सरेंडर करें, उन्हें पुलिस अरेस्ट करे। तो यानी कि सांप्रदायिक दंगों की स्थिति में भी Nitish Kumar ने ये भरोसा मुसलमानों में कायम रखा कि वो इस मुद्दे पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, और जिसकी वजह से मुसलमानों का एक वोट प्रतिशत Nitish Kumar को हमेशा मिलता रहा है, बावजूद इसके कि एक वोट शेयर ज्यादातर जो लार्जर वोट शेयर है मुसलमानों का आरजेडी को मिलता रहा है, लेकिन लोकसभा के चुनाव में और विधानसभा के चुनाव में और ज्यादा Nitish Kumar को मुसलमानों का भी वोट मिलता रहा है। लेकिन इस चुनाव में जो दिख रहा है कि मुसलमान वोटर को ये लग रहा है, उसके मन में एक शंका आ रही है कि Nitish Kumar के पास अपना जो ट्रेडिशनल कोर वोट बैंक है, वो भी अगर खिसक रहा है तो वो Nitish Kumar को वोट देकर अपना वोट कहीं बर्बाद तो नहीं कर रहे। इसीलिए मुसलमानों का जो वोट Nitish Kumar को मिलता रहा है वो कहीं ना कहीं पूरी तरह से आरजेडी के पक्ष में लामबंद होता हुआ दिख रहा है। तीसरा जो संकेत बिहार के चुनाव से मिल रहा है कि Nitish Kumar की जो पूरी इमेज जो उन्होंने बनाई थी, लवकुश जो वोट बैंक उन्होंने बनाया था और एक ईबीसी महादलित जो कास्ट कॉम्बिनेशन का एक रेनबो कोलिशन उन्होंने बनाया था और जिसके सहारे वो बिहार की सत्ता में 2005 के बाद से लगातार विराजमान है, वो जो वोट बैंक है यानी कि कुर्मी और कुशवाहा जो Nitish Kumar का ट्रेडिशनल वोट बैंक रहा है, जहां पर कुशवाहा 6-7 परसेंट और कुर्मी 4-5 परसेंट यानी कि 10 परसेंट का जो वोट शेयर Nitish Kumar का कोर वोटर रहा है, उसमें से एक बड़ा चंक यानी कि कुशवाहा वोटर का एक परसेंटेज वो शिफ्ट हो रहा है Nitish Kumar की तरफ से आरजेडी में। और आरजेडी में लालू प्रसाद ने बड़ी स्मार्टली, बड़ी ही चतुराई से इस बार कुशवाहा वोट बैंक के ऊपर डेंट करने के लिए उन्होंने कुशवाहा कैंडिडेट को इलेक्शन में उतारा है। छह से ज़्यादा कैंडिडेट उनके कुशवाहा हैं, ताकि उनको लगता है कि Nitish Kumar का जो कुशवाहा वोट बैंक है उसको डेंट किया जा सके। अगर आप गांव में घूमें तो जो कुशवाहा वोटर है, जो कोयरी वोटर है, बावजूद इसके कि सम्राट चौधरी इस समय उसी जाति से BJP के राज्य के अध्यक्ष हैं, उसी जाति से JDU का प्रेसिडेंट है और Nitish Kumar का कोर वोट बैंक जो कोयरी और कुर्मी रहा है, वो जो कुशवाहा वोटर है वो कहता है कि Nitish Kumar के दल बदल करने की वजह से अब वो कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव को देखना चाहते हैं मुख्यमंत्री के तौर पे। बावजूद इसके कि यादव जो वोटर है यानी कि तेजस्वी यादव का जो कोर वोटर है और जो कोयरी वोटर है, उन दोनों के बीच में उतनी सोशल जिसको कहते हैं कोलिशन के तौर पे बहुत अच्छे सामंजस्य ग्राउंड पे नहीं रहे हैं। लेकिन कुशवाहा वोटर को डेंट करने के लिए लालू यादव ने एक्सपेरिमेंट के तौर पे छह कैंडिडेट कुशवाहा के उतारे हैं ताकि कुशवाहा वोटर को तोड़ा जा सके और उसका असर दिख रहा है, यानी कि Nitish Kumar का जो अपना वोट बैंक है वो कहीं दरक रहा है। ये तीसरा सिग्निफिकेंट चेंज होता हुआ दिख रहा है। तो आप कहेंगे कि अगर यादव वोटर पूरी तरह से तेजस्वी के लिए कंसोलिडेट कर रहा है, मुसलमान पूरी तरह से कंसोलिडेट तेजस्वी के लिए कर रहा है और इसके साथ में यानी कि ओबीसी वोट बैंक की कुछ जातियां जैसे कोयरी हैं या फिर दूसरी जातियां भी अगर तेजस्वी के साथ शिफ्ट हो रही हैं, तो क्या तेजस्वी बिहार की राजनीति में लोकसभा में जो पिछली बार आरजेडी को एक भी सीट नहीं मिला था, क्या इस बार तेजस्वी यादव जो एक तरह से Narendra Modi के सामने या फिर BJP और JDU कोलिशन के सामने इकलौते ऐसे नेता हैं जो पूरे बिहार में कैंपेन कर रहे हैं, उनको कुछ सीटें मिलने जा रही है? क्या वो BJP का बड़ा नुकसान करने वाले हैं? क्या वो वहां पर जो NDA है जो पिछली बार उनतालीस सीटें जीती थी, क्या वहां पे एक बड़ा चंक लूज करने वाली है? तो इस सवाल, इस का जवाब जो है वो महिला वोटर में है, यानी कि वुमेन वोटर। आप अगर किसी गांव में जाएं, कई सारे गांवों में जब मैं गया वहां पे देखा कि यादवों के गांव में जहां पर यादव वोटर तेजस्वी को वोट देने की बात कर रहा है, लेकिन जब उन्हीं महिलाओं से पूछा मैंने तो उन्होंने कहा कि उन्हें मोदी का राशन मिल रहा है और मोदी का अनाज भी मिल रहा है। तो यानी कि जो महिला वोट बैंक है, अगर BJP NDA का नुकसान, अगर Nitish Kumar का नुकसान एबीसी वोटर या फिर ओबीसी वोटर कर रहा है, या फिर अगर BJP का नुकसान किसी दूसरी कास्ट की वजह से अगर हो रहा है या वोटर में फटीग है, तो उसका जो खाम, उसका उसका जो रिप्लेसमेंट है, उसकी जो भरपाई कर रही है वो वुमेन वोटर कर रही है। तो यानी कि जो नुकसान अगर कहीं पे है उसको कंपनसेट करने का काम वुमेन वोटर कर रही है। तो अक्रॉस सोसाइटी जो वुमेन वोटर है वो कहीं ना कहीं BJP और NDA कॉम्बिनेशन को बैक कर रहा है। लेकिन इस चुनाव का जो सबसे सबसे बड़ा जो तीन ऐसे रिफ्लेक्शन के पॉइंट ये हैं कि Nitish Kumar कमज़ोर होते हुए उनकी लोकप्रियता कमज़ोर हो रही है, कम हो रही है, लेकिन उनका जो ईबीसी वोट बैंक है उसमें डेंट अगर दो तीन जातियों को छोड़ दिया जाए तो फिर भी अभी ईबीसी जातियां उनके साथ में हैं। लेकिन इस चुनाव को पूरी तरह से बिहार का जो चुनाव है उसको अगर कोई ड्राइव कर रहा है तो दो ही ऐसे पर्सनालिटी, दो ही ऐसे चेहरे हैं जो उस चुनाव को खींच रहे हैं। एक तो Narendra Modi, एक क्रॉस कास्ट दूसरी जातियों में भी अगर पूछेंगे तो वो Nitish Kumar के प्रति उनकी नाराजगी है, Nitish Kumar के प्रति उनकी फटीग है, लेकिन वो मोदी के नाम पर वोट देने को तैयार हैं। अगर BJP के कैंडिडेट से भी उनकी नाराजगी है लेकिन मोदी के नाम पे वो BJP को वोट देने को तैयार हैं, या फिर इवन JDU कैंडिडेट को भी वोट देने को तैयार हैं। और जो तीसरा दूसरा जो चेहरा है वो तेजस्वी यादव हैं। तेजस्वी यादव को इस चुनाव में कितनी सीटें जीत पाते हैं वो देखने वाली बात होगी, लेकिन 2019 से अलग, क्योंकि 2019 में ये जनता कहती थी कि तेजस्वी यादव को हम विधानसभा चुनाव में वोट देंगे, इस बार 2019 का जो लोकसभा का चुनाव है प्रधानमंत्री चुनने के लिए है वो Narendra Modi को वोट दे रहे हैं, लेकिन इस चुनाव में वो चीज़ें पट गई है। इस चुनाव में लोग Narendra Modi के अलावा तेजस्वी यादव या आरजेडी को भी वोट करने को तैयार हैं। यानी कि लोकसभा और विधानसभा का जो अंतर है वो कहीं ना कहीं वो जो फासला है जो वोटर के माइंड में वो थोड़ा सा कम होता हुआ दिख रहा है। ये एक तरह के इमर्जिंग साइन है जो BJP को सेंस करना चाहिए। हालांकि जो BJP का जो अपना एस्टिमेट है, BJP का जो अपना वोट बैंक है वो पूरी तरह से इंटैक्ट है। Narendra Modi को BJP को कहीं पे नुकसान होता हुआ नहीं दिख रहा। जो नुकसान अगर JDU का है वो आरजेडी का प्लस हो सकता है, यानी कि बिहार के लोकसभा चुनाव में। 2019 के अगर सीएसडीएस के आंकड़ों को देखें तो किस तरह से जातियों ने बिहार में वोट किया। यादव जो वोट बैंक है उसने अगर 21 प्रतिशत BJP या NDA के लिए वोट किया, तो वहीं 55% उन्होंने आरजेडी या जो महागठबंधन था उसके लिए वोट किया। कोयरी कुर्मी जो Nitish Kumar का अपना कोर वोट बैंक है, उसने 70% NDA के लिए वोट किया, क्योंकि Nitish Kumar उनके सम्मान्य नेता हैं और उस तरह से उसने NDA को वोट किया। मात्र 7% जो था, जो जातियां थी कोयरी कुर्मी की, उन्होंने यूपीए के लिए वोट किया या फिर तेजस्वी यादव के यादव के अलायंस के लिए वोट किया। यहाँ पर ये लाइन इसलिए महत्वपूर्ण है कि अगर कोयरी, जो कि यादव कम्युनिटी के बाद बैकवर्ड कम्युनिटी में सबसे बड़ा चंक है, अगर कोयरी शिफ्ट होता है आरजेडी की तरफ, तो वो जो सात परसेंट का जो पिछली बार का वोट शेयर था वो अगर बढ़ता है तो कहीं ना कहीं आरजेडी के वोट शेयर, आरजेडी की जो सीटें हैं उसमें इजाफा कर सकता है। अगर कोयरी यादव मुसलमान के अलावा कुछ और बैकवर्ड कास्ट की जातियां भी अगर आरजेडी को वोट करती हैं। अदर जो ओबीसी, जो अन्य पिछड़ी जातियां हैं, उसमें बाई एंड लार्ज सारी जातियों ने NDA को वोट किया था। पिछले लोकसभा चुनाव में छिहत्तर परसेंट अन्य ओबीसी जातियों ने BJP को वोट किया था, जिसमें कि नाइन परसेंट सिर्फ आरजेडी या महागठबंधन को मिला था। दलित जो जातियां हैं, दलित जातियों ने भी पूरी तरह से NDA को वोट किया था, वो वोट शेयर 76 परसेंट था NDA के लिए, वहीं पाँच प्रतिशत मात्र दलित जातियों ने वोट किया था महागठबंधन को। लेकिन दलित जातियों में भी रविदास जो जाति है उसका रुझान इस बार आरजेडी की तरफ दिख रहा है, वो भी कहीं ना कहीं एक सिग्निफिकेंट चेंज हो सकता है। मुसलमान निश्चित रूप से वो आरजेडी की तरफ पिछली बार भी थे, 77 परसेंट उन्होंने आरजेडी को वोट किया था, मात्र 6 परसेंट जो थे उन्होंने NDA को वोट किया था। वो कंसोलिडेशन और बढ़ भी सकता है आरजेडी की तरफ से, क्योंकि Nitish Kumar वो जो वोट बैंक है वो खो रहे हैं एक तरह से। शंकर अर्निमेष, ThePrint. लेकिन आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने कमेंट्स, अपने रिएक्शन लगातार हमें भेजते रहें।